हुआ हुआ है दोस्तों आज आज की वीडियो में आपको बताने वाला हुआ हमारा अपर मेστεल होता है अफर्मेटर सेंटेंस इसे हिंदी में कहते हैं सकारात्मक वाक्ट सकारात्मक वाक्ट अब अफर्मेटर सेंटेंस होता कैसा है इसको पहचानी कैसे ठीक है तो जो हमारा अफर्मेटर सेंटेंस होता है इसमें किवल एक करता होता है यानि कि सब्जेक्ट होता है एक मुख क्रि रहेंगे जैसे कि मैं थोड़े से एक्जामपल लिखते हैं और आपको डाउट क्लियर करता हूं राम खाना खाता है यह एक एक्जामपल फिर दूसरा हो गया राम खाना नहीं खाता है खाता है और तीसरा क्या राम खाना खाता है यह तीन तरह के वाक्ष है तो हम अफ़र्मेटर सिंटेंस की बात करते हैं तो यहां पर जो हमारा पहला वाक्ष जिसमें देखना है तीन वक्त अंतर क्या है सबसे पहले देखना है तो यहां पर जो पहला वाक्ष इसमें राम खाना खाता है लेकर जो दूसरा वाक है, इसमें नहीं भी आ गया है, क्या गया है, ठीक है, और जो तीसरा है, इसमें क्या आ गया है, लेकिन जो पहला है, राम खाना खाता है, इसमें नहीं है, और नहीं क्या है, तो जो हमारा अफर्मेटल सेंटेंस है, इसमें नहीं नहीं रहता, यानि कि नहीं सब् मिलेगा य permitir और प्रश्रार होते हैं क्या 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 किसे कहा किसलिए ये हमारे रहते हैं तो न वो आना चाहिए और नहीं सबदाना चाहिए कि अग्पक हमारा कहलाता है ठीक है रहां खानाखा तारश इस तरह कि और आपका जो दाउट है skleer हो में मुक्यस बाजार जाता है यह इंदर नहीं रहे जाएगा फिर यह निगेटिव के लिदर चला जाएगा अभी मैं आपको आंगे निगेटिव बताने वाला हूं किसे कहते हैं तो मुकेश बजार जाता है यह हमारा वाक इसी के अंदर का कहलाएगा अफर्मेटर सेंटेंज को फिर तीसरा लेखता हूँ राजा एक आदमी को एक आदमी को यह राजा ने राजा ने एक आदमी को सजा दी यह हमारा पास टेंज के अंदर का वाक है लिकिन फिर भी जो नोटिस करने वाली बात है वो यही है किसमेद देखेंगे आप तो कहीं भी आपको प्रिश्णवाचक सब्द नहीं मिलेंगे अभी आपको प्रिश्णवाचक सब्दों में confusion है पता नहीं है कि प्रिश्णवाचक सब्द किसे कहते हैं तो अलग से उस पर मैंने वीडियो already बना दिया तो इसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिश्णवाचक सब्द किसे कहते हैं हलाकि मैं स्वाट में आपको बता देता हूं कि क्या नहीं पर लिपता हूं क्या क्यों कैसे कहां जो इस तरह के word होते हैं यानि जो सवाल करने के लिए किसी से सवाल करने के लिए सब्दों करिया जाता है तो यह थिदर यहां पर देखना हमें राजा ने एक आदमी को सजदी तो यहाँ पर हमें नए इस तरह की सब्द मिलते हैं इसके अंदर और नहीं सब्द आता है तो इसलिए यह जो वाक हुआ हमारा यह affirmative sentence के अंदर का कहलाएगा एक और जहां पर लेता हूं मैं रस्नी खाना बना चुकी है तो रस्नी खाना बना चुकी है यहाँ पर देखो रस्नी खाना बना चुकी है नहीं इसके अंदर नहीं सब्द आया है और नहीं यह वाले वर्ट्स आये हैं कि ये जो हमारा यहानि कि ये हमारे चार्व वाक्थ है ये पिर सब्सक्राइब है कहीं देखेंगे या कहीं भी आपको इस तनर निहां में पैचान जाना है ये वाक्यों हमारे सट Dreya के अंदर की हूं है थीध से दूसरा निगेटिव वाला कि निगेटिव सेंटेंस किसी कहते हैं ठीक है इसको जली समिटा लेते हैं अब देखिए दूसरा है हमारा निगेटिव सेंटेंस यानि कि निगेटिव सेंटेंस किंदा किस तरह के वाक का आते हैं तो इसको हम हिंदिय बोलेंगे नकारात्मक वाक तो पहले मैं लिखता हूँ सकारात्माक वाक ठीक है तो पहले ग्यांपल राम खाना खाता है तो राम खाना खाता है तो राम खाना खाता है अभी हमारा सकारात्माक वाक है या फिर अफर्मेटे सेंटेंस है लेकिन जैसे में इसके अंदर नहीं डाल देता हूं क्या नहीं सब्द को डाल देता हूं तो यह हमारा नहीं सब्द इस पूरे वाक को क्या बना देता है नेगेटे सेंटेंस यानि कि नकरात्माक वाक राम खाना नहीं ख सेंटेंस कहेंगे ठीक है इसके और सारे देख लेते हैं हम कि फोटोबाल कि नहीं खेलते हैं यह हमारा नहीं आ गया इसलिए जो वाक्त हमारा निंगेटेव सेंटेंस के अंदर आएगा नहीं कि खेलते हैं फिर तीसरा हेगा मैं रोज इसकूल नहीं जाता था नहीं जाता था एक यह वाक्त यहां भी नहीं आया है तो और यहां भी तो यह तीनों वाक्त के निगेटेव सेंटेंस के अंदर के कहलाएंगे एक और एक और लिखेता हूं कि आप रोज कि अधार नहीं जाते हो ठीक है तो इस तरह के वाक्त आप ने देखा इनको हम निगेटेव सेंटेंस कहेंगे अब इसके वाद तीसरा तो पर हमारे निगे तीसरे तरह के वाक्त है इंट्रोगेटेव सेंटेंस ठीक है तो तीसरे तरह के सेंटेंस होते हैं यह होते हैं इसे कैसे वाक्त आएंगी जब कोई प्रेशन करता है जैसे कि आप कहां जाते हैं यह फिर आप मुझे से क्वेशन करें इस सार आप क्यों पढ़ाते हैं यह फिर मैं आप से क्वेशन करूं कि कि आप लोग क्यों English सीखना चाहते हैं तो जब भी हम कोई question करते हैं कोई पूछते हैं किसी से ठीक है तब इस condition में जो वाक्त बना जाते हैं जो वाक्त के प्रियोग में लिए जाते हैं ऐसे वाक्ते को हम प्रिश्ण वाचक वाक्त कहते हैं जैसे कि आप भोजन कैसे बनाते ह हैं और आप English classes सीखते हैं यह फिर आप रोज सुबह क्या उटकी करते हैं यह फिर आप रोज उटकर सबसे पहले क्या करते हैं तो जब भी हम किसी प्रिश्ण पूछते हैं उन्हीं को हम इंट्रोगेटर संटेंस कहते हैं हलाकि इनको हिंदी में सकारात्मा को और कहते हैं अब जो सकारात्मक वाक के निए ने को ठीक है इनको हिंदी में क्या कहेंगे प्रिष्ण वाद्चा के वाद्चा के वाध्चा के वाध्च यहीं से पता चल रहा है प्रिष्ण करते हैं या कोई चीज पूछते हैं तो वहाँ पर इस तरह के सेंटेंसों का प्रयोग होता है जैसे कि मैं एक्जांपल से आपको समझाता हूं कि क्या आप रोज इंगलेश पढ़ते हैं रोज इंगलेश पढ़ते हैं तो क्या आप रोज इंगलेश पढ़ते हैं तो देखिए जब भी कहीं आपको प्रिश्ण वाचकवा के लिखे मिलेंगे न तो वहाँ पर ये वाला अच्छे ने लगा रहता है आपने कहीं देखा हूं जब आपको यह वाक लिखना हुरफ में तब भी आपको ध्यान में रखना है कि इस चिन्द को लगाना नहीं भूलना क्योंकि जो प्रिष्ण वाचक वाक्यों की जो मूल पहचान है है ना जो प्रिश्ण वाचक वाक की ओरिजिनल पहचान हुई ही है अगर वाक्यों के अंतुमें ये चिन्ध लगा हुआ है तो इसका मतलब ही है कि वह वाक्त भी हमारा प्रिश्ण वाचक वाक्त है दूतर ग्जांप लेते हैं वह है खाना कैसे बनाती है वह खाना कैसे बनाती है वह खाना कैसे बनाती है ये भी हमारा प्रिश्ण वाचक सब्द है तो आपको प्रिश्ण वाचक सब्दों को भी याद करना होगा मैं डिस्क्रिशन में सभी प्रिश्ण वाचक सब्दों को लिख दूंगा नहीं तो मैंने प्रिश्ण वाचक वाक्त तो आप देख सकते हूं उस वीडियो को तो क्या कैसे क्यों अभी मैंने स्टार्टिंग में बता है कि जो प्रिश्णवाचा सब्दों किस तरह के होते हैं तो वह खाना कैसे बनाती है यह हमारा प्रिश्णवाचा को आके कहलाएगा तीसरे एक्जमपल लेते हैं राधा गाना क्यों गाती है क्यों गाती है तो यहां पर यह हमारा क्यों सब्दा आगा है और यहां पर सवाल ही तो किया जा रहा है आपने देखा कि वह खाना कैसे बनाती है जब हम किसी से पूछते हैं या आप किसी से कहेंगे वह खाना कैसे बनाती है या फिर राधा गाना क्यों गाती है तो आप किससे बोलेंगे अपने दोस्ते या फिर किसी अपने अपसी से है ना डायक्ट राधा से नहीं पूछेंगे तो जब आप किसी से सवाल करते हैं किस कि हो सोते हैं अब सुख कब तक सूते हैं तो कब तक भी हमारे सब्सक्राइक की अंदर ne inject की अन्दर आता है और जहां यह कब तक जिस वाक्त की अंदर आ जाता हो पूरा वाक्त की मिश्णाजवास सब्थ बन जाता है प्रिश्ण वांचक वाक्षण है इस तरह के वाक्ष हमारे सभी वाचक होत estás Great और तरह से हम पहचान सकते हैं कैसे भाक के बीच में और यह वाला दौना छीज़ी रहती है यह वी लेकिन लाश्ट में जरूर रहता है तो इस तरह से प्रश्णवाचब वाक्तों को पहचान आ जा सकता है और जहां भी प्रिश्ण करते हैं वह सभी वाक्त के प्रिश्णवाचब वाक्त कहलाते हैं फिर अब ऑपहल समझते हैं और अच्छीए स्ट्श्ण होगा कियां है आप कि खाना कि नहीं बनाते हैं बनाते हैं देखो यहां पर जो हमारा इंट्रोगेट्रों का फार्मूला वह भी लगता है वाक्त करते हैं उनमें प्या क्यों कैसे आता है है यहां पर क्या आगया है लेकिन निग अगया है ना दौनों चीज़ जब भी किसी वाक के अंदर आपको प्रश्णवाचक सब्लें और ये नकरात्मक वाला सब्लें मिल जाता है जब दौनों चीज़ें किसी एक वाक मिलते हैं तो का मतलब यह है कि जो हमारा वाक है यह इंटोगेटिव प्लस निगेटिव का है दूसरे एक्जाप लेते हैं वह वह किताब कब नहीं पढ़ता है कब नहीं पढ़ता है यहाँ पर देखना है कब भी आ गया यह जो कि प्रश्न वाचक सब्द है और नहीं भी हा गया न करातम मख सब्द भी आ गया और या COM बहुत फे-घ्जाप लेते हैं तो यह हमारा के क्रियों कत्रोगेटिव के इंदर कहल आता है ठीक है यह पर तीसरे जांप लिते हैं कि वह क्यों बाजार नहीं जाता है तो वह क्यों बाजार नहीं जाता है या फिर हम इस यह हमारा इंटर प्लस निगेटिव के अंदर को बाग खेलाएगा क्योंकि इसमें प्रिश्ण वात्र सब्सक्राइब आया है और नकरात्मा के सब्सक्राइब आया है तो आप ने देखा कि इस तरह से जो चार तरह के बाग बना जाते हैं टेंस के अंदर अफरमेटर सेंटें फिर लाश्ट होता है इंटर प्लस निगेटिव तो चार तरह के बागे में थोड़ा थोड़ा संतर रहता है और यह इतने भी कठें नहीं है बस प्रेक्टिस का खेल है आप तिन चार दें पांच दिन प्रेक्टिस करेंगे लिख लिख कर पढ़ पढ़ कर तो आपसे हमेश लग लिए याद हो जाएगा तो चली में